नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, रात में सोने से पहले नाभि पर नारियल तेल लगाने के फायदे आइए जानते हैं। इसे जान करके आप दंग रह जाएंगे। जी हाँ, हम आपको बताएंगे कि नाभि पर रात में अगर आप नारियल तेल लगाते हैं तो इससे आपको बहुत सारे फायदे होंगे, लेकिन आज आपको इसके तीन सबसे मुख्य फायदों के बारे में जानना है। अगर आप रोज़ रात में सोने से पहले नाभि पर ऑयल लगाएंगे तो आपको ये चौंका देने वाले फायदे देगा। नारियल के तेल में स्वास्थ्य पर ढेर सारे लाभ हैं। नारियल का तेल त्वचा तथा बालों के लिए बेहद फायदेमंद साबित होता है। साथ ही इसे खाना बनाने के प्रयोग में भी लाते हैं। नारियल के वृक्ष उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में बहुतायत मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा ये अमेरिका तथा ब्रिटेन जैसे देशों में भी पाए जाते हैं। यह बालों को नर्म, चमकदार तथा स्वस्थ बनाता है। इसीलिए आपको रसायन युक्त उत्पाद प्रयोग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपने लोशन, कंडीशनर इत्यादि को भूल जाएं। नारियल का तेल पसीने की बदबू को दूर करता है। रात को सोने से पहले नारियल का तेल लगाएं या मसाज करने से त्वचा, शरीर की गर्मी, स्ट्रेच मार्क्स, इन्फेक्शन और बालों की परेशानी इत्यादि दूर हो जाती है। तो आइए जानते हैं इनसे होने वाले फ़ायदों के बारे में। नाभि पर नारियल तेल लगाने से कौन-कौन से फ़ायदे होंगे। नाभि पर रात में सोने से पहले तेल लगाने पर आपको सर दर्द और पेट दर्द की तकलीफ नहीं होगी और साथ ही साथ आपको नींद भी बहुत गहरी आएगी। त्वचा मुलायम और खूबसूरत हो जाएगी। इससे आपको हड्डियों के जोड़ों में होने वाले दर्द से छुटकारा मिलेगा और साथ ही साथ मानसिक तनाव भी खत्म हो जाएगा। रात में नाभि पर नारियल का तेल लगाने से आपको कभी भी कमर दर्द और बालों के झड़ने की समस्या नहीं होगी। यह एक रामबाण इलाज से बालों के झड़ने की समस्या को रोकने के लिए रात को नारियल तेल उपयोग कर लेना चाहिए, इससे आपको फ़ायदा हो जाएगा। इसके अलावा नेल इन्फेक्शन, नारियल के तेल से आप अपने नाखून को भी बहुत मजबूत और सुंदर बना सकते हो। इसका इस्तेमाल रात को सोने से पहले अपने नाखूनों पर लगा करके मसाज करें, इससे नेल इन्फेक्शन भी नहीं होगा। स्ट्रेच मार्क्स, इसमें कैप्रिक एसिड, विटामिन ई होता है जो स्ट्रेच मार्क्स की परेशानी को दूर करता है। इस एरिया पर अच्छी तरह मसाज करें, इससे स्ट्रेच मार्क्स की समस्या दूर होगी। जहां भी स्ट्रेच मार्क्स हो वहां पे आपको नारियल ऑयल से मसाज करना है। इसके अलावा ग्लोइंग स्किन के लिए नारियल तेल के इस्तेमाल से आप हेल्दी और ग्लोइंग स्किन पा सकती हैं। इससे आपकी स्किन मॉइस्चराइज्ड रहेगी। इसका इस्तेमाल रात को सोते समय करें ताकि आपकी स्किन पर ज़्यादा समय तक ये रह सके। झुर्रियों को भगाए। झुर्रियों से छुटकारा पाने के लिए नारियल तेल काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसे इस्तेमाल के लिए आप अपने चेहरे पर हल्के हाथों से लगा सकते हैं और सुबह इसे पानी से धो सकते हैं। बालों का गिरना, नारियल के तेल की रात को सिर में मालिश करने से बालों का गिरना बंद हो जाता है। शरीर में गर्मी होने पर रात को नारियल के तेल में पानी को अच्छी तरह मिलाकर सिर एवं पैरों के तलुओं पर मालिश करने से शरीर की गर्मी धीरे-धीरे शांत होती है। दांतों के दर्द के लिए रात को नारियल के तेल में रुई को भिगोकर दर्द हो रहे दांत के नीचे दबा करके रखें, इससे दांतों में जल्द ही आराम मिल जाता है। जी हाँ, दांत दर्द दूर हो जाता है। और अगर आपको खाज खुजली हो गई है तो रात को नारियल के तेल में नींबू का रस मिलाकर मालिश करें या नींबू को वैसे ही चूसें, इससे खुजली मिट जाती है। सौंदर्य प्रसाधन, शुद्ध नारियल का तेल बालों के लिए बहुत ही लाभकारी है और इस तेल से जख्म भी जल्दी ही भर जाते हैं। बालों की कंडीशनिंग में एक कटोरी में पर्याप्त नारियल का तेल लें और इसे पिघला लें। इसे उंगलियों के पोरों पर लगाकर सिर पर मालिश करें, इससे आपको राहत मिलेगी। अच्छे से समय देकर मालिश करें ताकि तेल सिर में अच्छे से अवशोषित हो जाए। तेल को जड़ से बालों के सिरे तक लगाएं। सिर पर कोई पुराना कपड़ा या शावर कैप लगाकर रात भर के लिए छोड़ दें, बाल बेहद खूबसूरत हो जाएंगे। चेहरे को हाइड्रेट करने में रात को चेहरे को अच्छे से धोकर हल्के हाथों से पोंछ लें। चेहरे को रगड़कर साफ न करें। नारियल का तेल आंखों के लिए भी बेहद अच्छा होता है, इससे डार्क सर्कल खत्म होते हैं तथा झुर्रियाँ भी मिट जाती हैं। इसे थोड़ी सी मात्रा में रुई पर लेकर आंखों के आसपास की जगह पर लगा लें। चेहरे पर कहीं भी खुश्क जगह है तो नारियल का तेल लगाने से फ़ायदा मिलता है। नारियल का तेल फटे हुए होठों के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। इसे नहाने या चेहरा धोने के बाद पूरे चेहरे पर हाइड्रेशन के लिए प्रयोग किया जा सकता है। आप ऑयल क्लींजिंग में भी नारियल तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल तेल से मधुमेह का उपचार। नारियल का तेल इंसुलिन के स्तर में सुधार करता है, रक्त में शर्करा की मात्रा नियंत्रित होती है। नारियल के तेल में मौजूद मध्यम फैटी एसिड टाइप टू मधुमेह के खतरे को कम कर देते हैं। ये कोशिकाओं में आसानी से अवशोषित होकर ऊर्जा में परिवर्तित हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये वो जानकारी है जिसके सहारे आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।